So hello everyone and welcome to Engineering Funda. Today we are going to discuss about the geometric design में हम नया चैप्टर मतलब नया टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसको हम बोलते हैं width of pavement. Width of pavement को हम डब्ल्यू से डिनोट करते हैं, ठीक है, और विड्थ ऑफ पेमेंट हमारा डब्ल्यू से डिनोट होता है। अब देखते हैं कि विड्थ ऑफ पेमेंट हम कितना होता है, कितना लेते हैं। सपोज करो ये एक हमारा क्या है, पेमेंट है, रोड है, ठीक है। रोड ऑलरेडी ऑलरेडी कैसा बनता है आपको पता ही है। सपोज करो ये रोड है आपका ऐसे जा रहा है जिस पे ये गाड़ी ऐसे चल रही थी, ठीक है, यूँ चल रही थी। मैंने यहाँ से कट करके आपको यहाँ सीधा दिखाया हुआ है, ठीक है। यहाँ से कट करके ऐसे कट करके इस गाड़ी को घुमा के ऐसे दिखा रहा हूँ मैं, ठीक है। तो ये आपका पोर्शन है, ये गाड़ी ऐसे आगे की तरफ जा रही होगी, ठीक है, यूँ आ रही होगी। इसका यहाँ तक ध्यान से समझना, ये पहिया है, पहिया कैसे चल रहा होगा, ऐसे चल रहा होगा, ठीक है। ये क्रॉस सेक्शन दिखा रहा हूँ मैं आपको बेसिकली। तो देखो कोई भी व्हीकल होती है, कोई भी व्हीकल है, इसकी जो विड्थ होती है, व्हीकल की जो विड्थ होनी चाहिए, मैक्सिमम विड्थ कितनी होती है, तो ये होती है आपकी 2.44 मीटर, ठीक है। कितनी होती है, 2.44 मीटर। तो इसको नोट कर रखेंगे 2.44 मीटर। देखो यानी रोड पे इतना तो ये कवर कर लेगा 2.44 मीटर, रोड पे 2.44 मीटर तो ये क्या कर लेगा, कवर कर लेगा, ठीक है। और बचेगा कितना, बचेगा आपका इस साइड का एरिया कुछ, और इस साइड का एरिया, मतलब इस साइड का एरिया बोल रहा हूँ, इस साइड का लेंथ बचा, इस साइड का लेंथ बचा, ये कितना होता है तो अब देखते हैं। देखो अगर कोई सिंगल लेन रोड है, मतलब एकदम सिंगल चल रहा है, ठीक है, सिंगल रोड लेन रोड है, तो उसकी जो विड्थ होती है वो हम कितना लेके चलते हैं, three point seven five metre, three point seven five metre, ठीक है। और विड्थ आपकी कितनी है व्हीकल की, 2.44, तो यहाँ बच गया zero point six five five metre इधर बच गया और zero point six five five metre इधर, ठीक है। इसको लिखो सिंगल लेन, ठीक है। तो width of single lane road कितनी होती है आपकी, 3.75। तो मैक्सिमम विड्थ ऑफ मतलब देखो सिंगल लेन की विड्थ होती है 3.75 मीटर, तो इसलिए आईआरसी ने कहा भैया देखो 0.65 और 0.655 मीटर इधर इधर दोनों साइड छोटे होने चाहिए, इसलिए आईआरसी ने कहा कि जो तुम्हारी मैकेनिकल वालों को कहा गया कि भैया एक काम करोगे, जो भी तुम अपनी व्हीकल डिज़ाइन करने वाले हो ना, वो 2.44 मीटर से ज़्यादा चौड़ी नहीं होनी चाहिए। रिस्ट्रिक्शन कौन लगा रहा है, आईआरसी लगा रहा है, किसके ऊपर, मैकेनिकल वाले के ऊपर। मतलब इसका मतलब साफ यह है कि अगर मैकेनिकल वाले को भी गाड़ी बनाने जानी होगी, मतलब अपना डिज़ाइन करना होगा, तो वो किससे परमिशन लेगा, आईआरसी से, ठीक है। अगर वो अपने मन से कोई भी डिज़ाइन करके लाते हैं तो आईआरसी पास ही नहीं करेगा, यार कुछ भी तुम कुछ भी बना के लाओ पास कर देंगे, नहीं, तुम्हें हमारे अकॉर्डिंग चलना होगा, जो हमने रूल दिए हैं वही उसी अकॉर्डिंग तुमको गाड़ी की डिज़ाइन करनी है, ठीक है। तो कहा आईआरसी ने ये कहा कि जो मैक्सिमम विड्थ ऑफ व्हीकल होती है एज पर आईआरसी वो कितनी होनी चाहिए, 2.44 मीटर। नोट डाउन करो, विड्थ ऑफ व्हीकल तो समझ में आ गया, 2.44 मीटर। मैक्सिमम विड्थ ऑफ व्हीकल कितना होना चाहिए, 2.44 मीटर। अब विड्थ ऑफ रोड भी देख लेते हैं, ठीक है, इसको मिटा रहा हूँ मैं, ये नोट हो गया होगा 2.44 मीटर। अब यहाँ देखो विड्थ ऑफ रोड जल्दी से, ये तो विड्थ ऑफ व्हीकल की बात हो गई, ठीक है। तो विड्थ ऑफ रोड में कहा गया कि अगर तुम्हारा सिंगल लेन है, क्या है, सिंगल लेन है, सिंगल लेन है तो विड्थ ऑफ पेमेंट कितना होना चाहिए, लेन की विड्थ कितनी होनी चाहिए। तो पहले देखो नंबर ऑफ लेन लिखो इधर, नंबर ऑफ लेन इस साइड लिख दो, और लेन की विड्थ कितनी होगी इस साइड लिखो, दो कॉलम बनाओ, LANE WIDTH, लेन की विड्थ कितनी होगी इस साइड लिखो, और नंबर ऑफ लेन इस साइड लिखो, ठीक है। अगर नंबर ऑफ लेन में सबसे पहले पॉइंट, सबसे पहला पॉइंट लिखो सिंगल लेन, सिंगल लेन है, सिंगल लेन के लिए हमारा जो लेन का विड्थ होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, LANE WIDTH कितना चाहिए अभी बताया, जैसे बताओ 3.75 मीटर, ठीक है। तो LANE WIDTH हो गया यहाँ पे 3.75 मीटर। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अगर टू लेन है, टू लेन रोड है, दो लेन रोड हो गया। अब देखो दो टू लेन रोड के लिए या एक तो पहला आपका क्या आता है, एक आपका कर्व आता है और विदाउट कर्व आता है। कर्व क्या होता है मैंने ऑलरेडी बता रखा है आपको, ठीक है। कर्व क्या होता है, लेटरल सपोर्ट देता है रोड को, उसको हम कर्व बोलते हैं। देखा होगा रोड के किनारे किनारे लगा होता है। तो विदाउट कर्व होता है, एक विद कर्व होता है। तो अगर ये विदाउट कर्व है, लिखो टू लेन विदाउट कर्व, तो उसकी लेंथ कितनी होनी चाहिए, सेवन मीटर, उसकी लेंथ सेवन मीटर, जल्दी लिखो सेवन मीटर, ठीक है, सेवन मीटर। अगर टू लेन है और विद, विद कर्व है, टू लेन विद कर्व, ये भी लिख लो, two lane with curve. Two lane with curve के लिए कितना हो जाता है, कर्व के साथ होगा तो भाई हमें विथ क्या करनी होगी, इंक्रीज करनी होगी। तो कितना इंक्रीज करते हैं तो वो 7.5 मीटर, टू लेन के लिए 7.5 मीटर हम इंक्रीज कर देंगे, ठीक है, नोट करते जाओ। उसके बाद अगर आपका, अ, इंटरमीडिएट लेन, जितनी भी बीच की लेनें होती हैं, इंटरमीडिएट लेन के लिए कितना लिखते हैं, इंटरमीडिएट लेन ये थोड़ी कम होती है, कितनी होती है, तो ये होती है आपकी 5.5 मीटर, 5.5 मीटर, ठीक है, नोट करते जाएंगे इसको, 5.5 मीटर। अगर मल्टीपल लेन है, बहुत सारे लेन्स हैं, मल्टीपल लेन, तो मल्टीपल लेन के लिए आपका कितना आ जाता है, मल्टीपल लेन के लिए आपका ये हो जाता है 3.5 पर लेन, 3.5 मीटर पर लेन। मतलब हर एक लेन जो होगा आपका 3.5 मीटर के हिसाब से हम क्या करेंगे, डिजाइन करेंगे। हर एक लेन जो होगा वो 3.5 मीटर के हिसाब से होगा। देखो शोल्डर मैंने पढ़ा दिया था आपको, ठीक है, शोल्डर कंप्लीट हो गया और ये number of, width of pavement complete हो गया। इसके बाद एक टॉपिक और बचता है, आप जल्दी से जल्दी इसको नोट कर ले, उसके बाद आगे हम बढ़ते हैं। सो, अब बात करते हैं हम कर्व की। तो कर्व क्या होता है हमारा, देखो फिलहाल जैसे मैं आपको ये फिगर दिख रहा होगा यहाँ पे, ठीक है, तो ये आपका पेवमेंट है, है ना, ये आपका पेवमेंट है, ये आपका पेवमेंट है, दोनों पेवमेंट है, ये डिवाइडर है, ये डिवाइडर हो गया, ये बता चुका हूँ। नेक्स्ट, ठीक है, डिवाइडर के बाद ये आपका शोल्डर है जिसकी मिनिमम विड्थ कितनी होती है, जल्दी बताएंगे, 2.5 मीटर, ठीक है। ये भी आपका शोल्डर है, इसकी भी मिनिमम विड्थ कितनी होगी, ऑब्वियस सी बात है 2.5 मीटर। तो ये जो एरिया आप देख रहे हो ना, ये ब्लैक पोर्शन वाला, ये इसको बोलते हैं कर्व। जो फुटपाथ और किसके बीच में होता है आपका, शोल्डर के बीच में। फुटपाथ और शोल्डर के बीच में जो एरिया होता है वो बेसिकली क्या है आपका, ये आपका कर्व है। तो मैंने क्या लिखा है, curb is the boundary between pavement and the footpath. ये पेमेंट, यहाँ तक तो पूरा पेवमेंट का हिस्सा होता है, ठीक है। तो ये हो गया कर्व आपका। तो curb is the boundary between pavement and footpath, curb is the boundary between pavement and footpath, note कर लीजिए। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, मैंने कहा कि it provide lateral support to the pavement. ये क्या प्रोवाइड करता है, पेवमेंट को लेटरल सपोर्ट प्रोवाइड करता है ताकि ये जो मटेरियल है यहाँ से बह के इस साइड ना चला जाए, मतलब गिर ना जाए। तो लेटरल सपोर्ट कौन प्रोवाइड करता है, कर्ब प्रोवाइड करता है। लेटरल सपोर्ट कर्ब प्रोवाइड करता है, ठीक है। बात करते हैं इस डिवाइडर की। तो ये डिवाइडर के अब देख लेते हैं, डिवाइडर यहीं देख लो, ठीक है। डिवाइडर, डिवाइडर क्या होता है, तो डिवाइडर बेसिकली सेपरेट करता है रोड के एक तरह के ट्रैफिक को दूसरे तरह ट्रैफिक से क्या करता है, सेपरेट करता है। तो basically divider separates road traffic moving in opposite direction. क्या करता है ये, जो भी अपोजिट डायरेक्शन में ट्रैफिक मूव कर रही होती है उनको क्या करता है, सेपरेट्स करता है, ठीक है, अलग करता है, ताकि so that chances of head to head collision जो है, मतलब हेड ऑन कॉलिजन जो है वो कम हो सके, मतलब गाड़ी जो है आपस में टकरा ना सके। इसलिए डिवाइडर बोला भैया तुम अपने रास्ते और तुम अपने रास्ते, बीच में हमने डिवाइडर दे दिया, ये अब गाड़ी अपने रास्ते जाएगी, ये गाड़ी अपने रास्ते जाएगी, ताकि अगर सोचो सपोज करो डिवाइडर नहीं होता तो ये क्या होती, ये इसका जिधर, जिधर मन करता उधर जाके चलाता है ना, और जाके हेड ऑन कोलिजन हो जाता, ये यहाँ से आ रहे हैं, ये यहाँ से आ रहे हैं, तो आके टकरा सकते थे। अब डिवाइडर दे दिया तो भैया ये इधर से जाएंगे, ये इधर से जाएंगे, तो टकराने के चांसेस जो है वो कम हो जाते हैं, ठीक है। तो ये आप याद करेंगे, टकराने के चांसेस जो है वो कम हो जाते हैं, हेड ऑन कॉलिजन जो है वो कम हो जाते हैं, ठीक है। और ये नो, नोट कर लेंगे, डिवाइडर is a separation, या फिर डिवाइडर सेपरेट्स ऐसे लिखेंगे, divider separates, divider separates road traffic moving in opposite direction, road traffic moving in opposite direction, opposite direction, moving in opposite direction, so that, so that, uh, so that chances of, so that chances of head on collision, head on collision reduced, ठीक है, ताकि head on collision can be reduced, can be reduced, लिख लीजिए, कैन बी रिड्यूस्ड, ठीक है। एज आईआरसी ने कुछ रूल दिए हैं, लिख लीजिए, as per IRC, as पर आईआरसी, आईआरसी क्या कहता है भैया कि जो डिवाइडर की जो मिनिमम विड्थ होनी चाहिए ना, मैक्सिमम विड्थ कितनी होनी चाहिए, मैक्सिमम तो डिवाइड नहीं, लेकिन मिनिमम विड्थ आपकी कितनी होनी चाहिए डिवाइडर की, वो होनी चाहिए पाँच मीटर हाईवे पे, कम से कम पाँच मीटर। और अगर आप स्पेस नहीं है, स्पेस आपके पास कम है, रिस्ट्रिक्टेड है, तो आप तीन मीटर तो आपको देना ही देना है, तीन मीटर तो आपका अनिवार्य, अनिवार्य है ही है, ठीक है। तो याद रखेंगे मिनिमम ये विड्थ जो होती है, मिनिमम विड्थ कितनी देनी होती है डिवाइडर की ऑन हाईवे, पाँच मीटर, ठीक है। और अगर आपका रिस्ट्रिक्शन है, स्पेस की कमी है, ठीक है, तो तीन मीटर दे दो। इफ स्पेस रिस्ट्रिक्शन, तो भी आपको तीन मीटर तो देना ही देना है, आईआरसी ने कहा है। और भी बहुत सारे क्लॉजेस हैं, लेकिन जानने की जरूरत नहीं, बस इतना जितना इंपॉर्टेंट है उतना ही याद रखो, ठीक है। ये नोट कर लो। तो यहाँ पे हमारा हमने क्या क्या पढ़ लिया, कौन कौन से टॉपिक हमारे कवर हो चुके हैं। तो ज्योमेट्रिक डिज़ाइन में हमने पहला जो टॉपिक था cross section element, cross section elements, वो कवर कर लिया। क्रॉस सेक्शन एलिमेंट में हमने क्या पढ़ा था, पहला पेवमेंट कैरेक्टरिस्टिक पढ़ा था, पेवमेंट कैरेक्टरिस्टिक पढ़ा था, ए पढ़ा था हमने पेवमेंट कैरेक्टरिस्टिक। पेवमेंट कैरेक्टरिस्टिक में हमने कई सारी चीज़ें पढ़ी थी, जैसे फ्रिक्शन पढ़ा, ठीक है, फ्रिक्शन के बाद मतलब रोलिंग फ्रिक्शन, लॉन्गिट्यूडनल फ्रिक्शन क्या था वो पढ़ा। फ्रिक्शन के बाद हमने पढ़ा उसका लाइट रिफ्लेक्शन वाला पार्ट, ठीक है, अनइवननेस इंडेक्स पढ़ा, अनइवननेस इंडेक्स पढ़ा, ठीक है, और क्या पढ़ा इसमें हमने, लाइट फ्रिक्शन और स्कीड एंड स्कीड एंड स्लिप पढ़ा, स्कीड एंड स्लिप। तो अभी तक सब क्रॉस सेक्शन एलिमेंट ही चल रहा है। उसके बाद से हमने सेकंड जो पढ़ा था वो कैम्बर पढ़ा, कैम्बर के बाद हमने क्या पढ़ा, शोल्डर पढ़ा, शोल्डर के बाद हमने क्या पढ़ा, विड्थ ऑफ द पेमेंट पढ़ा, है ना, विड्थ ऑफ द पेमेंट जो अभी पढ़ रहे थे हम। विड्थ के बाद हमने पढ़ा डी ई कर्व, कर्व के बाद हमने पढ़ा डिवाइडर। तो इतने सारे थे जो कि आपके क्रॉस सेक्शन एलिमेंट में थे। तो क्रॉस सेक्शन एलिमेंट कवर हो चुका है। और जो सेकंड टॉपिक है हमारा, इसके बाद का टॉपिक वो क्या है, वो है साइट डिस्टेंस। तो अब हम चलेंगे मेन टॉपिक की जगह जिसका नाम है साइट डिस्टेंस, ठीक है। तो कल से हम साइट डिस्टेंस पढ़ने वाले हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और बहुत मज़ा आने वाला है आपको, ठीक है। So thank you and have a nice day.